आप लोगे ने सही वीडियो को ग्रिक के हैं सेंटर परिक्षा और फाइनल परिक्षा के बारे में हम बताएंगे परिक्षा फॉर्म कब से भराया जाएगा परिक्षा सुल कर डॉकुमेंट्स कौन कौन से लगने वाला है जैसे कि आप लोगों ने पढ़े होंगे इससे पहले या कहीं कहीं आप सुचना को देखे होंगे कि कुछ ऐसे डॉकुमेंट्स हैं जो अगर आपके पास नहीं होते हैं तो आप विहार बोर्ट 2024 का परिक्षा फॉर्म नहीं भर पाएंगे तो ऐसा कौन सा डॉकुमेंट्स होने वाला है या फिर वो जनकारी जो आपको किसी ने दिया वो गलत था या फिर सही था ये आपको आज किलियर कर देंगे हम इस वीडियो में तो वीडियो को पुरा ध्यान से देखेगा अगर आप वीडियो को समझना चाह रहा है तो वीडियो को कंप्लीट देखेगा क्योंकि परिक्षा फॉर्म आपका भराएगा तो उस समय आपको बहुत सरा ऐसा डॉकुमेंट्स होगा जो आपके पास नहीं होगा तो उसमें आपको कुछ जो छूट मिलता है आवेदन सुलक में यानि परिक्षा फॉर्म भरने में जो पैसा लगेगा आपको कितना लगेगा और उस पैसा में आपको छूट कैसे प्राप्ट करना या जो मिलेगा वो आपको नहीं मिल पाएगा तो कुछ ऐसा डॉकुमेंट्स है वो आपको अभी के अभी बनवा लेना चाहिए होगा और कौन-कौन साइसा डॉकुमेंट्स होने वाला है किने बिद्यार्थियों को छूट मिलेगा किने छूट नहीं मिलेगा वो भी आपको जनकारी देंगा साथ ही परिक्षा पैटर्ण के बारे में अनंद किसोर जी कुछ बताया है जो बदलाव किया गया है वो बदलाव हम आपको आगे समझाते हैं विस्तार पुरबक तो समझने के लिए आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ने से पहले आप लोग से रिक्वेस्ट है अगर इस किजेगा जो भी आपका सवाल होगा हम प्रयास करेंगे अगले वीडियो में आपके सवालों का जवाब पूरी तरह से दिया जाए बांकि चलते हैं आगे समझते हैं पैटर्न सहीत आन्य जनकारी कोड़ने में इंडिया रूमेटरिक में कौन कौन सा रिकुमेंट्स लगने रिक्षा में पास नहीं करेंगे तो आपका आपका जानी नहीं किया जाएगा बात करते हैं रिकुर्मेंट्स कौन कौन सा होने वाला है 10 विद्यार्थी के लिए यानि मैट्री के लिए आपको रिश्टेशन का आधार कार्ड पैंक पास्ट्बूक इमेल आयरी मोबाइल न अब ही कभी इस आपको पत्र को बनवा लिजिए अगर यह नहीं बनवाते हैं तो आपके साथ प्रॉब्लम हो सकता है साथ ही अधार कार आपको पर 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 सेंटर पर भी लेकर जाना होगा वहीं 12 विद्यार्थी के लिए कौन को से लगने वाला है तो यहां पर है मैट्रिक हलाकि पिछले बर्स की बात की जाए तो पिछले बर्स 25 सितंबर तक 15 से लेकर के 25 सितंबर तक इंटर परिक्षा फोर्म भरा गया था जबकि मैट्रिक परिक्षा फोर्म सितंबर के अंतिम सब्ता सुरू हुआ था जो कि अक्टोबर भर चला था वहीं बात करते हैं फी के ब यहां पर किलिक करके देख सकते हैं, सेंटर प्रस्न पर अगर डाउनूर करना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, तो गूबर पर आजाना है अभी से ही, और यहां पर आपको सर्च कर लेना है, माधव NCRD क्लासी से, यहीं से आप परिच्छा पैटर्न जो बदलाब किया गया है वो सारे भी देख सकते हैं, इस बर प्रस्नों की संख्या डबल नहीं रहने वाले हैं, बलकि प्रस्नों की संख्या आदा हो जाएगी, यानि 100 के एगजा में आपको 60 objective प्रस्न मिलेगा, जिसमें से आपको 50 objective प्रस्न को बनाना होगा, जबकि पिछले वर्स ऐसा नहीं था, यहां पर होम पेज पर होम पेज पर हमने किलिक कर लिया, जैसे हमने होम पेज पर क्लिक करते हैं, तो यहां से आपका center प्रस्न और बहुत सारी जनकार, यहां से पहले तो आप देख सकते हैं, सारे class की तयारिया, बिल्कुल फिरिय में कर सकते हैं, और यहां पर daily online test लगा सक बटन मिला है सर्च बटन में आपको क्या करना है कि लिक कर देना है और जैसे अगर आपको मॉडल पेपर लेना है तो मॉडल पेपर लिख सकते हैं यहां पर लिख सकते हैं बिहार बोर्ड सेंट अप एक्जाम यहां पर सेंट अप एक्जाम भी लिख सकते हैं जैसे इस वात को हम दो सब्सक्राइब करेंगे बिहार बोर्ट सेंटर पिक्जाम के यहां पर देखिए रूटिंग और सिलेबर जारी हुआ और नीचे आपको परस्न पत्र देखने को मिल जागा यहां पर देख सकते हैं संस्क्रीट का यह प्रस्न पत्र है अब्जेक्टिव पसंद आए वीडियो को लाइक करो चैनल को अभी कि अभी आप सब्सक्राइब करेंगे आगे आपको बहुत सरजनकारी मिलने वाला है अगर जो प्रॉब्लम लगा है या भी जो कुछ पूछना है अगर कुछ बच गया है इस वीडियो में तो आगे हम आपको बताने का प् प्रिक्षा का पैटर्न क्या है तो वहां से आपको मिल जाएगा मांके मिलते हैं दूसरे वीडियो में तब तक के लिए जाएं वंदे मातरा